अगेन welcome करता हूं एक नई वीडियो के साथ। आज हम एनालिसिस करेंगे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का। अगर आप इसमें अंदर पोजीशन बनाना चाहते हैं या फिर आपने पोजीशन बना के रखी है तो आपको एसएल कहां लगाना चाहिए, मैक्सिमम रिस्क कितना लेना चाहिए, या फिर अगले आने वाले समय में टारगेट्स क्या हो सकते हैं, या फिर अभी हमें किस प्राइस पे इसको बाय करना चाहिए, कौन सा अच्छा लेवल बाइंग के लिए रहेगा, या फिर हम इसी लेवल पे बाय कर लें और एक अच्छा सा स्टॉप लॉस डालकर अगले टारगेट का वेट करें। तो ये सारी चीजें आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। इसके पहले आप सबको बताना चाहूंगा कि आपके साथ शेयर किया था रिलायंस का एनालिसिस, तो आप देख सकते हैं कि जो लेवल आपको कल बताया गया उसके ऊपर ये नहीं जा पाया, तो कोई एंट्री नहीं बनती है जब तक उसके ऊपर नहीं जाएगा। नीचे के लेवल कहां कहां बनते हैं आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। एसबीआई शेयर भी आज भी उस लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया जिस लेवल के बारे में हमने बताया था, तो जब तक वो लेवल्स क्रॉस नहीं होते हैं तब तक बिल्कुल भी बाइंग मत कीजिएगा। हम बात करने जा रहे हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में। तो चलिए सिंपल सी नॉर्मल लोगों के लिए जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है सबसे पहले मैं आपके साथ वो शेयर करना चाहूंगा। तो आप लोगों को मैं यहाँ पे ये चीज क्लियर आउट करना चाहूंगा कि देखिए इसके अंदर जो तीन महीनों के अंदर बाइंग की गई है वो लेवल है 43.1 का, यानी कि 43.1 के ऊपर पिछले तीन महीनों के अंदर अच्छी खासी बाइंग की गई है। तो अगर इस लेवल पे ये स्टॉक मिलता है तो बड़ा अच्छा रहता है, लेकिन इस लेवल पे पहुंचना बहुत मुश्किल है क्योंकि काफी दूर है। ऊपर के लेवल अगर पिछले हफ्ते की बात करें तो वो है 50.90 का, ठीक है, इस लेवल पे बाइंग की गई है, तो ये भी काफी अच्छा लेवल है। पिछले महीने की बात करूं जनवरी मंथ की, तो वो जो बाइंग की गई है वो है 46.90 पे, इस लेवल पे सबसे ज्यादा बाइंग की गई है। तो ये जो तीन प्राइस मैंने आपको बताए हैं, एक है आपका 43.10 का, तो इन लेवल्स पे अगर आप किसी भी स्टॉक को मतलब इन लेवल्स पे अगर एवरेज करते हैं या बाय करते हैं तो ही आपके लिए अच्छा रहेगा। अदरवाइज अगर आप बीच में पकड़ लेते हैं तो आप अकेले स्टॉक को लेके चलेंगे, बाकी सब लोग तो यहां यहां बैठे हुए हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, यानी कि बिग प्लेयर्स ने यहां पे बाइंग की हुई है। अब मैं बात करता हूं यहां पे चार्ट्स के ऊपर, तो ये बात ध्यान रखिएगा। अब चार्ट्स हमें क्या कहते हैं उस चीज को भी ध्यान से समझना है। दोस्तों चार्ट्स के ऊपर अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको उस ध्यान में नजर आएगा, ध्यान से नजर ये आएगा कि यह स्टॉक काफी टाइम से एक शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म, यानी कि इसके अंदर बेयर जो थे वो बैठे हुए थे, लेकिन इसने इस लेवल पे इसको ब्रेकआउट दिया है। इस ब्रेकआउट देने के बाद देखिए इसने इसको टेस्ट भी किया और अगेन ऊपर की तरफ अब भागना शुरू हुआ है। तो दोस्तों इस हिसाब से इसका फर्स्ट टारगेट बनता है 56.61 का, सेकंड टारगेट बनता है 67.68 का और उसके बाद टारगेट बनता है 79.94 का। इसके ऊपर निकला तो फिर वो टारगेट आने वाले टाइम में हम देख सकते हैं। मुझे आने वाले टाइम में यही ट्रेंड आने वाले टाइम में अब देखने को मिल रहा है और मैं बिलीव करता हूं कि ये स्टॉक मिनिमम जो नीचे जा सकता है, मैक्सिमम सॉरी, वो लेवल होगा 43 रुपीस का। मुझे नहीं लगता कि ये 43.10 के नीचे स्टॉक जाना चाहिए। अब ये स्टॉक इसके ऊपर ही रहेगा और आप इसके ऊपर जितनी एवरेज करना चाहें कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस लेवल पे बाइंग करना चाहते हैं तो क्या हमें बाइंग करनी चाहिए? जी हाँ, आप इस लेवल पे भी बाइंग करना चाहते हैं जरूर कर सकते हैं, लेकिन जो लेवल्स मैंने आपको बताए हैं वन वीक के बेसिस पे, उन लेवल्स को भी ध्यान रखिएगा अगर आप एवरेज करना चाहेंगे इस लेवल पे अगर आप फंस जाते हैं। देखिए अगर आप इस लेवल पे बाय करना चाहते हैं तो मैं आपको बोलना चाहूंगा जिस लेवल पे ये है आप ले लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आपका जो मैक्सिमम स्टॉप लॉस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, जो भी आज का लो है, आज का लो है हमारा 52 रुपीस, आप ये एसएल लगा सकते हैं, या फिर बड़े से बड़ा अगर आप एसएल लगाना चाहते हैं तो आप इसमें 50.90 का लगा लीजिए, यानी कि जो पिछले हफ्ते का क्लोजिंग प्राइस है वहीं आप लोगों का तकरीबन जो है, सॉरी जो वन वीक का बाइंग प्राइस है पिछले हफ्ते का, वहीं आप लोगों का स्टॉप लॉस होना चाहिए। बड़े टाइम फ्रेम के लिए अगर आपने इसको लेकर रखा हुआ है तो आप 43.10 का स्टॉप लॉस लेकर रखिए और इसके बीच में जितनी बाइंग कर सकते हैं आप करते रहिए, ये काफी अच्छा रहेगा। और 43.90 के नीचे अगर ये दो दिन क्लोज दे देता है आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। दूसरी तरह अगर आप लोग 50.90 के नीचे अगर ये दो दिन क्लोज देता है आप तब भी एग्जिट कर सकते हैं, फिर ये आपको 46.90 के नीचे जाता हुआ दिख सकता है, 46.90 के टारगेट दे सकता है। अभी के लिए फिलहाल अगर आप एक शॉर्ट टर्म के लिए टारगेट लेना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं 56.61 बहुत जल्दी आपको देखने को मिल सकता है। आप इस लेवल पे एंट्री जरूर लीजिए, मेरे हिसाब से मैं ऐसा मानता हूं और मैंने अपनी होल्डिंग भी इसके अंदर बना ली है, ये मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के लिए जो लोग बहुत बड़ा स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं थर्टी थ्री रुपीज से बड़ा स्टॉप लॉस मत रखिएगा, ये मेरा ऐसा मानना है। अगर ये 33 के नीचे गया तो फिर आपको ये गिरता हुआ आठ रुपए तक जा सकता है। तो आप 43.10 का स्टॉप लॉस लेके इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। As per option chain data, चलिए मैं कुछ चीजें आपको बता दूं। सबसे पहले उस डेटा पॉइंट की बात करते हैं तो यहां पे एवरेज परसेंटेज अगर प्राइस की बात करें तो वो काफी ऊपर जा रहा है और यहां पे एवरेज डिलीवरी परसेंटेज भी इंक्रीज हो रही है, टर्नओवर भी इंक्रीज हो रहा है, डिलीवरी भी इंक्रीज हो रही है। तो यहां पे हमारे लिए ये पॉजिटिव साइन है। इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ ऑप्शन का डेटा। तो ऑप्शन का डेटा कहता है कि सबसे ज्यादा आज जो change in open interest negative हुआ है वो हुआ है हमारी 55 की कॉल के ऊपर और आज स्टॉक क्लोज हो रहा है 54 पे। तो 55 का लेवल आपको आने वाले टाइम में हमेशा याद रखिएगा, यानी कि बहुत जल्दी टूटता हुआ दिख जाएगा, हो सकता है कल ही आपको ये टूटता हुआ दिख जाए। इसके बाद जो हमें टारगेट देखने को मिल जाएगा बहुत जल्दी से जल्दी, वो मेरे को लगता है कि आपको सिक्सटी रुपीज तक के टारगेट आने वाले टाइम में देखने को मिल जाएंगे। और याद रखिएगा, देखिए यहां पर अगर आप मुझे बात करें सपोर्ट की तो वो लेवल कौन सा होना चाहिए, तो दोस्तों यहां पे जो सपोर्ट है मुझे दिख रही है 52 के लेवल के ऊपर, यानी कि ये जो लेवल है यहां पर देखिए सबसे ज्यादा चेंज इन ओपन इंटरेस्ट आज हुआ है, यानी कि आठ लाख छत्तीस हजार शेयर्स को जोड़ा गया है। इसका मतलब यह है कि 52 हमारा आने वाले टाइम में एक सपोर्ट जोन का काम करेगा। तो 52 के पास जब भी ये स्टॉक मिले आप वहां पे बाइंग कर सकते हैं, 50.90 का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये है मेरा व्यू जो मैंने आप सबको बताया है। 67 79 के टारगेट के लिए आने वाले टाइम में आप इसका इंतजार कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। दोस्तों ये था कंप्लीट व्यू जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। इसके अलावा अगर आप अपनी स्टडी करना चाहते हैं आप जरूर कीजिए और उन लेवल्स पे भी फॉलो एंड फॉलो अप जो है जरूर रखिएगा।
एक चीज मैं बता दूं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ कर ही इसके अंदर पोजीशन बनाइएगा, क्योंकि ये मेरी एक्सपीरियंस है, ये मेरी स्टडी है, इस बेसिस पे मैं ट्रेड करता हूं और अच्छा प्रॉफिट कमाता हूं। जरूरी नहीं कि आपको इससे प्रॉफिट हो, तो इसीलिए रिस्क आप सबका है, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ कर ही इसके अंदर कोई भी निवेश कीजिएगा। इसके लॉस की जिम्मेदारी कोई मेरी नहीं है, ये बात थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। इसी तरह की और अपडेट्स पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा।